हेलो फ्रेंड्स फिर से स्वागत करती हूँ मैं मौनिका आपका मेरे चैनल पे आज एक नया व्लोग लेके आई हूँ कुछ दिन पहले मैंने डाला था गौहाटी का व्लोग और गौहाटी जाने से पहले हम लोग गये थे बाकि बिहारी जी के दर्शन के लिए तो वहाँ पे हमने क्या-क्या खाया है उसी चीज का व्लोग लेके आई हूँ तो व्लोग शुरू करने से पहले आप लोग मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब जिरो ने अभी तक नहीं किया है और वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक जरूर करिएगा तो चलिए शुरूआत करते हैं बाकि बिहारी जी से ये है राधा वललब तर्शन दुलब तो सबसे पहले हम लोग पहुँचे थे दुपहर की डेड़ बजे तब बाकि बिहारी के पट्चों थे वो बंदो चुके थे तो हमें लगी थी बहुत देज भूक और प्यास तो हमने सोचा तो इसका एक ही उपाय है लसी विंदावन में हर जगर लसी जरूर मिलती है जो कि बहुत ही स्वाधिष्ट होती है और ठंडी होती है आप लोग जाए तो जरूर पीजिएगा उसके बाद में हम लोग निकल पड़े बरसाने के लिए क्योंकि बाकि बिहारी जी के पट तो बनते तो हमने सोचा चलिए राधा राने की दर्शन कर लेंगे तो रास्ते में हमें मिला ये फूड को जो की बहुत ही अच्छा था और हर तरह का फूड यहां पे हमें मिल रहा था पीजा हट भी था सब्वे भी था के एफसी भी था हर चीज थी तो के एफस जो जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा था इसको कहते हैं बिसीवल भात और जिसके साथ हमें मिलाता तही और पापड ये एक तरह की किचडी ही थी जो मिक सबजियों से बनी होई थी पर टेस्ट में आसम ये सब खाने के बाद हम लोग निकल पड़े बरसाने और बरसाने मे मंदिर के दर्शन करने के बाद हम लोग आये नीचे और नीचे गर्मा गरम मिल्क बन रही थे टिक्की और हम लोग बैठ गए टिक्की ये खाने के लिए ये बहुत ही टेस्टी और यमी टिकी थी आप लोग अगर जाए तो जरूर खायेगा उसके बाद में हमने बचाने मे दर्शन किये बागे भीहारी के दर्शन किये उसके बाद वापस निकल पड़े दिल्ली के लिए और रास्ते में रुक के हम लोगों ने खाया ये साउथ इनियन फूर प्लैटर राजमा चावल पाव भाजी पाव भाजी की फोटो नहीं ले पाई तो चलिए अब इसी के सा आप लोगों से विदा लेते हुए मिलते हैं नए व्लॉग में उमीद करते हूँ ये छोटा सा व्लॉग आपको पसंद आया होगा आप लोग भी आए तो आएगा जरूर खाना बहुत ही डिलिशिस था जहां मैंने बताया है वहां देखिएगा और खायेगा मिलते हैं नए वीडियो में जैशी राधे जैशी बरसाने वाली